तो चलिए फ्रेंड, आज हम बनाते हैं चने के भाजी का घोटा। तो देखिए, अब हम सबसे पहले खलबत्ती में मिक्सर में पीस रहे मिक्सर तो मेरे पास है, लेकिन मैं खलबत्ती में पीस रही हूँ। हरी मिर्ची, लहसुन और नमक डाल के थोड़ी साथ में कोतरीम, जितना आपको तेज़ चाहिए आप उस हिसाब से हरी मिर्ची ले लेना। और आपको मेरा खलबत्ता थोड़ा लाल लाल लग रहा होगा, मैंने अंदर पहले शेंगदाने की चटनी बना पीस ली थी, जो कि लाल मिर्ची और कोतमीर डाल के, इसलिए आपको थोड़ा खलबत्ते का कलर लाल दिखाई दे रहा होगा। अब हम इसको पीस लेते हैं। मुझे यह खलबत्ते में ही अच्छा लगता है, मिक्सर में थोड़ा एकदम बारीक होने की वजह से उसका टेस्ट चेंज हो जाता है, इसलिए मैं मिक्सर में नहीं पीसती। अब लीजिए, हमारा ठेसा पीसना हो गया, हम इसको चम्मच के से निकाल के ले लेते हैं। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल देंगे फ्रेंड, और इसे निकालने के बाद हम लोग अभी इसे मैंने देखिए निकाल दिया। फिर अब मैं गैस पे भगोना रख चुकी थी, अब मैं उसके अंदर डालूँगी दो चम्मच तेल। आप आपके हिसाब से डालना, आपको कितना बनाना है। मैं सिर्फ एकदम थोड़ा बना रही हूँ, इसलिए मैं दो ही चम्मच तेल डाल रही हूँ। इसमें तेल उतना ज़्यादा लगता भी नहीं है, वो आराम से बन जाएगा कम तेल में भी, इसलिए मैं दो चम्मच तेल डाल दी हूँ। तो अभी देखिए जो चने की सूखी हुई भाजी है नीचे, वो मैंने ली, फिर उसके अंदर थोड़ा बेसन में ऐड कर दी। जितनी आपको भाजी आप लेंगे उतना ही आप बेसन उसके अंदर डालिए, वरना फिर वो बेसन ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है बेसन कम भी डालेंगे तो ज़्यादा हो जाता है पानी के अंदर। तो मैंने थोड़ा ही बेसन आप डाल सकते हैं, अगर आपको बढ़ाना है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं आपके हिसाब से। बेसन आपके पास नहीं है तो आप ज्वारी का आटा भी उसके संगत ऐड कर सकते तो भी बहुत अच्छा लगेगा वो घोटा खाने के लिए। तो तेल हो चुका है हमारा इधर गरम, तो अब उसके अंदर हम डालेंगे हरे मिर्ची का ठेसा। तो देखिए अब हम हरी मिर्ची का ठेसा चलिए ले लेते हैं, और ये तेल के अंदर फिर अभी तेल शायद हुआ नहीं है गरम, थोड़ा भाप नहीं निकल रही है, तो फिर अब डाल देंगे ठेसा। फिर अब ठेसा डालने के बाद देखिए इसको हम थोड़ा हिला देते हैं अच्छी तरह से, नीचे ऊपर जो भी ऊपर कच्चा है वो नीचे बरोबर हो जाएगा, भुना भुनने में आ जाएगा। फिर अब हम इसमें ऐड करते हैं थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी अगर आपको डाल हल्दी अगर आपको डालनी है तो आप इस हिसाब से डाल डालना या नहीं डालना आपके ऊपर है। मैं तो डालती हूँ, मैं थोड़ी हल्दी डाल देती हूँ अब इसके अंदर फ्रेंड। फिर हम चलो इसको भी हिला देते हैं हल्दी डालने के बाद। और इसको हिलाने के बाद आप पानी डालेंगे एक गिलास, और पानी अभी मैं डाल देती हूँ, इसमें ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा पानी। आप बोलेंगे पानी का कलर ऐसा क्यों है, क्योंकि मेरे बच्ची ने पानी के अंदर बेसन का चम्मच ऐसे हल्का कर दी थी, इसलिए कलर थोड़ा पानी का चेंज हो गया है। तो आप पानी आप आपके हिसाब से डालिए, एक गिलास पानी में वो आराम से बन जाएगा एकदम थोड़ा सा, तो आप डेढ़ गिलास भी डाल सकते हैं। तो अब ये हम इसको ऐसे डालना है, हमको मिक्स करने के बाद आराम से गर्म पानी हो जाएगा, गैस एकदम स्लो कर दीजिए, फिर उसके बाद आप डालिए, वरना फास्ट गैस में पानी सूख जाएगा और आपका वो पकेगा नहीं। इसे आराम आराम से डालना, वरना ये गाढ़ बन जाता है, क्योंकि बेसन आपको भी पता है गाढ़ गाढ़ हो जाती है, इसलिए मैं आराम से ही डाल रही हूँ, एक हाथ से हिला के और आराम आराम से वो छोड़ रही हूँ। फिर हो गया एकदम, देखिए आप लगातार हिलाइए वरना गाढ़ गाढ़ बन जाएंगी। और ये देखिए अभी मैं हिला रही हूँ लगातार, तो अभी ये गाढ़ बिल्कुल भी नहीं हो रही है, इसके अंदर आराम से वो बन रहा है। देखिए तो अभी ये बन रहा है, देखिए आराम से फ्रेंड अच्छा लग रहा है, खटखट पक भी रहा है, फिर वो अच्छे से बन रहा है अभी देखिए। तो देखिए अभी बन रहा है। तो इसको आप बीच बीच में भी फ्रेंड हिलाते रहिए, क्योंकि ये गाढ़ बन जाता है, नहीं तो नीचे नीचे से बेसन की एक आंधी गाढ़ बन जाएगी। और फिर चलिए अब हमारा बन गया है घोटा तो हम खा रहे हैं। तो देखिए हमने सब खाना निकाल दिया है। तो आप भी आइए हमारे संगात खाने के लिए।
तो आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना।
तो।